गुद मॉर्निंग फ्रेंड्स, I am Sapna Shikhawat, Welcome to my YouTube channel, Sparking Future Bank Aspirant एक छोटा सा वोकेब सेशन, 5 मिनिट 5 वोकेब मॉर्निंग टी के साथ So let's get start So friends, आज का मॉर्निंग कोट्स है कि जब आखों में अर्मान लिया, मंजिल को अपना मान लिया जब आखों में अर्मान लिया, मंजिल को अपना मान लिया है मुस्किल क्या, आसान क्या, जब ठान लिया, तो ठान लिया So friends, अगर आपने अपनी मंजिल को तै कर लिया है आपने अपना एम बना लिया है तो उस तक पहुशने के लिए आपके रास्ते में मुस्किले भी आएंगी और आसान भी होगी अगर आपने ठान लिया कि आपको अपनी मंजिल तक पहुशना है तो कुछ भी मुस्किल नहीं है और कुछ भी आसान नहीं है तो फ्रेंट्स वहाँ तक पहुशने के लिए आपको हार्ड वर्क करना पड़ेगा हर मुस्किल का सामना करना पड़ेगा और आप अपनी मंजिल को पालोगी और आप सबकी दिपावली बहुत अच्छी गई होगी और अप दिपावली से आपको एक अपना अच्छा सा टाइम टेबल बनाना है और उसके साथ पढ़ना है आप दिपावली से यह सोचो कि नेक्ष्ट दिपावली आपके पास एक अच्छी सी जोब होगी और आज से अपनी तयारी को डबल कर दो चलिए आज की हमारी फर्स्ट वोकेब है रेजोल्यूट रेजोल्यूट एक वब है जिसका मतलब होता है अटल या फिर सूनिस्चित means having are showing great determination means that कि आपने कुछ करने का सोच लिया है कि यह मुझे करना ही है किसी अक्जाम को लेकर या फिर अपने लक्षे को लेकर तो वो अपने पूरे determination के साथ करो ठीक है सिनोनिम्स होता है bold, strong, serious और constant और एंटोनिम्स होगा afraid, soft, admirable और cooperative so friends आज की हमारी second vocab है acquisition acquisition एक noun है जिसका मतलब होता है प्राप्ती या फिर love means something acquired means that की प्राप्त की गई वस्तू या फिर कोई खरीदी गई वस्तू जिसको हम हासिल कर सके means grant कर सके उस चीज को या फिर कोई ऐसी भी चीज जो अपने खरीदी और उसमें आपको profit हुआ हो उसको गोलते है acquisition synonyms होगा addition, gain, purchase, recovery और antonym होगा loss, failure, debt और death ये death नहीं है friends है, ये misprint हो गया, so friends, आज की हमारी third vocab है, retrospective, retrospective एक adjective है, जिसका मतलब होता है पूर्व परभावी, concerned with are related to the past, means that की कोई past से related, जिसका मतलब होता है कि दुबार आपने past में देखना, looking again at the past, जैसे आपने अभी कुछ किया है और आपने दो साल पहले भी कुछ किया था, उन दोनों चीजों का comparison करना, उसको बोलते है, retrospective, पूरू परभावी, synonyms होता है, review, reflective, revision, retroactive, और collective, So friends, आज की हमारी fourth vocab है, ostensibly, ostensibly एक adverb है, जिसका मतलब होता है, प्रकर्ट रूप या फिर देखने में, from appearances alone, Means that कि किसी चीज़ को, जिसे कि suppose that कि आपने कुछ चीज़ को सोचा, think कि यह चीज़ ऐसे हो जाती, और अचानक से suddenly वो आपकी लाइफ में हो जाती है, तो वो होता है, प्रकर्ट रूप, synonyms, officially, supposedly, evidently, और antonyms होगा, improbably, unlikely, और obscurely, अब आपने एक चीज़ नोटिस की, कि यहाँ पर यह जो vocab थी, एडवरब थी, और इसकी synonyms और antonyms भी, इसके एडवरब ही है, अगर ऐसकी हमारी, अगर ऐसके कभी भी कोई vocab आ जाता है, जिसके पिछे, जिसके पिछे ly लगा हो, वो एडवरब होता है, और आप यह देख लेना, जभी चार ओप्षन मिलेंगे, और जिस भी ओप्षन में, अगर आपको कभी ऐसा मिल जाए, कि जिसके पिछे अगरी में, सिनोनिम्स होगा, यह भी एक सोल ट्रिक की है, तो फ्रेंड्स, आज की हमारी फिफ्ट और लास्ट वोकेब है, गैमेट, गैमेट एक नाउन है, जिसका मतलब होता है, संपूर्ण या विस्तार से, एक कम्प्लिट अक्ष्टेंट, एक कम्प्लिट अक्ष्टें करना, सिनोनिम्स होता है, स्पैक्ट्रम, एरिया, स्केल, स्विफ, फिल्ड और वेरेटी, सो फ्रेंड्स, आज का वोकेब सेशन अगर आपको अच्छा लगा हो, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, सेर कीजिए, सो बाई बाई मिलते हैं, मॉर्निंग ट